Hi everyone, welcome to my channel. मेरा नाम सुंदरम है। मैंने अपना क्लास ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी वन में पास आउट की है और मैं मधुबनी बिहार से हूँ। मैं एक neet dropper स्टूडेंट हूँ। अगर आप चैनल पे नए हो और आपको वीडियो अच्छा लगा हो या फिर किसी भी वे में आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो, चलो चलो बहुत बड़ा इंट्रोडक्शन हो गया। और बताओ तुम लोग कैसे हो? होप अच्छे होगे और पढ़ाई लिखाई अच्छी चल रही होगी। और अगर नहीं अच्छी चल रही है तो भाई अच्छे से हेल्दी हो जाओ और फिर पढ़ाई अच्छे से करो, क्योंकि कंसिस्टेंट होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सक्सेस के लिए। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जब अच्छे होते हैं या फिर हेल्दी होते हैं, फिट फाइन होते हैं, तभी पढ़ने में मज़ा भी आता है, ऐसे नहीं तो मन नहीं लगता रहता है। सो बेसिकली मुद्दे की बात पे आते हैं, डैट इज़ मेरा टाइम टेबल क्या रहता है बेसिकली NEET ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए, मैं बेसिकली क्या क्या फॉलो करी। पहले तो मैं बता दूँ कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं रोज़ सुबह इतने बजे उठना, देन खाना हो गया, ब्रश करना ये हो गया, देन इतने से इतने बजे ये सब्जेक्ट पढ़ना, इतने से ये बजे से, ऐसा ये वाला चीज़ मेरे से फॉलो नहीं होता है। लास्ट ईयर मैंने बहुत ट्राई करा था, बट ऐसा नहीं होता है।
सीधी भाषा में बोले तो मेरे से टाइम।
टाइम टेबल बेसिकली जो रूटीन होता है वो फॉलो नहीं होता है, ऐसे कि हाँ इतने बजे उठेंगे फिर ये सब्जेक्ट पढ़ेंगे इतने से इतने में, ऐसा वाला चीज़ मेरे से फॉलो नहीं होता है। जिसकी वजह से इनफैक्ट क्या होता है कि बहुत सारे <laughs> पेज कॉपी के फटते हैं और जिसकी वजह से बहुत सारे डिमोटिव डिमोटिवेटेड फील करते हैं, ओवर थिंक करते हैं कि क्यों मेरे से नहीं हुआ ऐसा, फिर क्या होगा, बहुत सारे रीज़न, मतलब बहुत सारी चीज़ें एक साथ दिमाग में चलने लगते हैं। फाइनली मैं डिसाइड की कि एकदम रिजिड वाला रूटीन ऐसे फॉलो नहीं करना है, एक रूटीन फिर भी होना चाहिए जो फ्लेक्सिबल हो, कि हाँ एक रेंज होना चाहिए कि हाँ इस बीच में ये कर लेंगे ऐसा वाला, या फिर मतलब टू डू लिस्ट बेसिकली जो हमारा important to do list complete होना चाहिए एक दिन में, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे सही रहता है कि मॉर्निंग में उठो, टू डू लिस्ट बनाओ, फिर उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करो। लेकिन हाँ फिर भी क्या होता है कि ना इसमें ना रैंडमनेस हो जाता है कि ये कर लेंगे वो, ऐसा वाला रैंडमनेस हो जाता है, जिसके बचने के लिए फिर भी तुम्हारे पास दिमाग में एक वो होना चाहिए कि हाँ मतलब क्या मेरा रूटीन है रेगुलर बेसिस में। फिर भी मैं अपना एक फ्लेक्सिबल रूटीन जो मेरे पास है कि फॉलो होना चाहिए, जैसे कि मैं पाँच से छः के बीच में, पाँच सुबह पाँच से छः के बीच में उठ जाती हूँ, क्योंकि मेरे पापा मम्मी उठ जाते हैं तो वो मुझे भी उठा देते हैं। एंड देन फाइनली वही जो नॉर्मल रूटीन होता है रोज़ का, ब्रश करना, नहाना धोना वगैरह, उसके बाद मैं फाइनली सेवन ए एम से अपना सेशन स्टार्ट कर देती हूँ। फर्स्ट स्लॉट जो होता है मेरा सेवन ए एम से एट थर्टी का होता है स्लॉट। उसके बाद मेरा ब्रेक होता है खाना खाने के लिए। यस, मैं इतनी जल्दी खाना खा लेती हूँ, वही स्कूल वाला आदत है जल्दी खाने का। फिर अगेन मैं एक स्लॉट स्टार्ट करती हूँ, तीन घंटे का स्लॉट स्टार्ट करती हूँ, अराउंड नाइन फिफ्टीन से स्टार्ट करती हूँ, फिर twelve thirty one P M ऐसे तक चलता है मेरा एक स्लॉट। तो उसमें अपना जो भी पढ़ना होता है पढ़ लेते हैं। फिर मेरा ब्रेक होता है around one hour fifteen minute का ब्रेक होता है। एंड अगेन मैं एक स्लॉट स्टार्ट करती हूँ, that is from two P M to five twenty P M, क्योंकि बेसिकली नीट का जोन होता है। तो मैं ट्राई करती हूँ कि इस टाइम क्वेश्चन प्रैक्टिस रखूँ, वैसे भी बहुत ज़्यादा नींद आता रहता है इस टाइम में, क्योंकि खाना खा के आए हुए होते हैं। तो फिर इस टाइम में मैं यूजुअली क्वेश्चन प्रैक्टिस ही रखती हूँ, या फिर कुछ ईजी सा सब्जेक्ट रहा तो वो रखती हूँ।
और फिर मेरा ब्रेक होता है और फाइनली फिर मैं सिक्स पी एम से एक स्लॉट स्टार्ट करती हूँ, नाइन पी एम तक एक स्लॉट चलता है। उसके बाद खाना वगैरह हो गया, रात वाला खाना हो गया, and then finally to do list बना लेती हूँ नेक्स्ट डे के लिए, ताकि नेक्स्ट डे ऐसे उठ के कुछ भी ना करने लगूँ, पता रहे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो उसके लिए टू डू लिस्ट बना के अपना सो जाती हूँ। अगेन मैं रिमाइंड कर दूँ कि मैं एक रूटीन प्रॉपरली जैसे रिलीजियसली फॉलो नहीं कर पाती हूँ। मैं एक प्रॉपर ऐसे टू डू लिस्ट बनाती हूँ, लेकिन स्टिल एक फ्लेक्सिबल मेरा रूटीन रहता है कि हाँ इसमें हो जाना चाहिए। और ऐसा नहीं कि मतलब टू डू लिस्ट में बहुत कम काम लिए, ऐसा नहीं, क्योंकि पता है कि सिलेबस क्या कंप्लीट करना है। एक वीक का बेसिकली मैं रखती हूँ कि इतना सारा चीज़ कंप्लीट होना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग फिर मतलब पर डे छोटे छोटे भाग में मतलब लेती हूँ उसी में से और अपना एक वीक का प्रॉपर जो टू डू लिस्ट होता है वो कंप्लीट कर लेती हूँ। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली बोलूँ कि तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि टू डू लिस्ट बनाना है, वो भी रियलिस्टिक होना चाहिए। उसमें हाँ ये कैलकुलेट कर सकते हो कि कितने आवर में ये सारे चीज़ हो जाएँगे, ताकि तुम्हें पता रहे कि तुम इतने देर तक पढ़ रहे हो। इसमें नीट में ज़रूरी है कि ऐसा नहीं कि ज़रूरी है कि सिर्फ क्वालिटी आवर्स मतलब क्वालिटी ही पढ़ना चाहिए, ज़रूरी है कि क्वांटिटी भी आप कितने, अब ऐसा नहीं कि तीन घंटे पढ़ लोगे क्वांटिटी कुछ भी नहीं हुआ, तीन घंटे में तो कुछ भी नहीं हुआ। तो ज़रूरी है बहुत ज़्यादा कि मतलब ज़्यादा नंबर ऑफ आवर्स भी कंप्लीट होने चाहिए पढ़ाई में। सो, यही मेरा बेसिकली रूटीन था। बात करें दूसरी बात तो मेरा अभी मैंने जो डिसाइड करा है, मैं क्या की हूँ, सारे सब्जेक्ट का पहले तो चैप्टर का लिस्ट बना ली हूँ, फिर उसमें ईजी मॉडरेट टफ करके चैप्टर बना ली हूँ। उसमें से कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो मैंने इनकम्प्लीट रखा है, जैसे कि बायोलॉजी में मेरा तो बोल सकते हो एनाटमी, ट्रांसपोर्ट हो गया, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस हो गया, ये वाला चीज़ मेरा इनकम्प्लीट है। जूलॉजी में बायोमोलिक्यूल और इवोल्यूशन, एंड देन केमिस्ट्री में तुम बोल सकते हो ये वाला आयनिक इक्विलिब्रियम, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ये वाला जोन सब थोड़ा वीक है मेरा। और इनऑर्गेनिक में ब्लॉक केमिस्ट्री मेरा वीक है। और फिजिक्स में मतलब बहुत ज़्यादा काम करना है, उसमें तो ऐसा नहीं बोल सकते प्रो है, बहुत कम ही उसमें मेरा मतलब है मेरे हिसाब से, मतलब मैं वीक हूँ उसमें, तो उस पर बहुत ज़्यादा वर्क करना है। स्टिल मैं कंफ्यूजन बोल रही हूँ, एक टू डू लिस्ट बना और उसको फॉलो करो। टू डू लिस्ट रियलिस्टिक होना चाहिए, ज़्यादा मतलब अमाउंट होना चाहिए उसमें, क्वांटिटी चीज़ जो कंप्लीट है वो भी ज़्यादा होना चाहिए। So this is for the day, that's all, thank you. Video अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना और कमेंट करके बताना कि क्या अच्छा लगा, कौन सी एडवाइस या फिर कुछ देना चाहते हो एडवाइस तो भी बताना। Thank you.